जय श्री राधे। पूज्य श्री सद्गुरुदेव भगवान के चरणों में प्रणाम। पूज्य श्री रुक्मणी बाई जी का जीवन चरित्र। मंत्र दीक्षा। नाथ नगर में एक महिला थी जो निर्गुण उपासक संत श्री नारायण हरि जी की शिष्या थी। इन माताजी को पता चला कि वैद्यराज श्री शुक्ल जी की पुत्री रुक्मणी बाई के जीवन में इस प्रकार दुख पड़ गया है। बाई के प्रति माताजी के मन में सहानुभूति उमड़ने लगी। दैनिक सत्संग में नित्य चलने की प्रेरणा देने के उद्देश्य से वे माताजी बाई से मिली और श्री नारायण हरि जी के सत्संग में जाने के लिए बाई को राजी कर लिया। अपने पिताजी से आज्ञा लेकर बाई उन माताजी के साथ सत्संग लाभ के लिए चल पड़ी। श्री नारायण हरि जी सभी को पुत्र कहकर संबोधित किया करते थे। सत्संग हेतु आई हुई बाई को देखकर वे कहने लगे, यह बालिका बहुत सीधी है, सरल है, मैं इसे दीक्षा दूंगा। अल्प अवस्था के कारण बाई को दीक्षा इत्यादि का कोई ज्ञान तो था नहीं। संतों के प्रति सहज श्रद्धा होने के कारण मन में किसी प्रकार के प्रतिकार की भावना का उद्भव हुआ ही नहीं। दीक्षा का दिन तथा समय निर्धारित किया गया। जिस दिन दीक्षा होने वाली थी उससे पूर्व रात्रि में बाई को स्वप्न में एक संत दिखलाई पड़े। वे श्वेत वस्त्रधारी थे। उन्होंने बाई के कान में एक मंत्र दिया। मंत्र दान करने वाले ये श्वेत वस्त्रधारी संत कौन थे, इसका स्पष्टीकरण बहुत दिनों बाद भविष्य में हुआ। दूसरे दिन निर्धारित समय पर हवन कुंड बना करके दीक्षा देने की पूरी तैयारी होने लगी। उनके बहुत से शिष्य भी वहां उपस्थित थे। दीक्षा समारोह का शुभारंभ बड़े धूमधाम से हुआ। दीक्षा पद्धति के अनुसार पूजन हवन इत्यादि होने के बाद मंत्र प्रदान करने का समय आया। मंत्र प्रदान करने से पहले दीक्षा अभिलाषी से कुछ संकल्प करवाए जाने की परंपरा है। एतदर्थ गुरुजी से गुरुजी ने बाई से कहा, बोलो मैं ब्रह्म हूँ, अहम ब्रह्मास्मि। बाई की बचपन से ही भगवान श्री कृष्ण के प्रति प्रगाढ़ प्रीति थी। बौसी में सामान्य बौसी में सम्मान्य श्री सत्यव्रत जी से भगवत चर्चा करते समय आत्मस्वरूप की जो स्फूर्ति हुई थी उसकी स्मृति जाग उठी। यह संकल्प तो उनको बड़ा ही प्रतिकूल लगा, पर बोलना आवश्यक था। वे मन ही मन मैं के स्थान पर बोली श्री कृष्ण ही, और फिर प्रकट रूप में बोली ब्रह्म है। उन गुरुजी ने फिर संकल्प लेने के लिए कहा, आज से मेरा श्री कृष्ण से कोई संबंध नहीं है। बाई ने अस्फुट स्वरों में मंद रीति से उच्चारण करते हुए कहा, आज से मेरा संबंध केवल केवल श्री कृष्ण से ही होगा।
यह संकल्प तीन बार दोहराया गया। गुरुजी ने फिर दोहराने के लिए कहा, आज से हम तुलसी पूजन नहीं करेंगे और भगवत चरणामृत नहीं लेंगे। गुरुजी को यह ज्ञात हो गया था कि बाई भगवान श्री कृष्ण की उपासिका हैं, अतः वे बाई के हृदय में प्रतिष्ठित सगुण साकार भगवान श्री कृष्ण के स्थान पर निर्गुण निराकार अद्वय ब्रह्म को स्थापित करना चाहते थे और इसलिए ऐसे संकल्प बाई से करवा रहे थे। परंतु बाई की तुलसी जी के प्रति बचपन से ही अगाध श्रद्धा थी। तुलसी जी के प्रति बाई के मन में जो लगाव था वह जीवन भर उत्तरोत्तर बढ़ता ही गया। वह अलगाव वह लगाव आजीवन अत्यंत घनिष्ठ रहा। बाई के निवास स्थान पर तुलसी जी अवश्य रहती थी और बाई उनका प्रतिदिन सभक्ति अर्चन वंदन करती थी। वे तुलसी पूजन के बिना रह ही नहीं सकती थी और इसी प्रकार भगवत चरणामृत के बिना जल ग्रहण करना भी उनके लिए असंभव था। अब अपनी निष्ठा के अनुसार बाई ने गुरुजी द्वारा कथित संकल्प को ही बदल दिया और कहा, आज से हम नित्य तुलसी पूजन करेंगे और नित्य भगवत चरणामृत लेंगे। दीक्षा दिए जाने का सारा कार्य पूर्ण हो जाने के बाद बाई अपने घर आई। घर पर आकर बाई की स्थिति बड़ी विचित्र होगी। मन में बड़ा वैचारिक संघर्ष छिड़ा हुआ था। बाई गंभीर विचार में पड़ गई कि श्री कृष्ण भक्ति का निषेध होने के कारण मैं गुरुजी की आज्ञा का पालन नहीं कर सकती, किंतु गुरु की आज्ञा की अवहेलना भी तो एक अपराध है। इस अंतर्द्वंद में समय व्यतीत होने लगा। श्री नारायण हरि जी के सत्संग में श्री कृष्ण भक्ति का प्रतिपादन परिपोषण नहीं होने से अब वहाँ होने वाले दैनिक सत्संग में बाई के जाने का तो प्रश्न ही नहीं उठता था। लोगों के बहुत आग्रह करने पर भी बाई उनके सत्संग में नहीं गई। भले बाई उस दैनिक सत्संग में नहीं जाती थी, किंतु गुरु अवहेलना का भय भी मन में छाया हुआ था। इन दिनों बाई अत्यधिक खिन्न और उदास रहने लगी। इस घटना के पश्चात बाई के जीवन में एक जीवन में एक और नया मोड़ आया और उस नए मोड़ ने बाई को श्री महिला संघ से जोड़ दिया। भागलपुर की प्रमुख संस्था श्री महिला संघ का भी एक संक्षिप्त इतिहास है। इस संस्था की स्थापना श्री संत सेवी और सर्वप्रिय लोक श्री लोकनाथ प्रसाद जी ढांडनिया को है। अपनी अत्यंत लाडली पुत्रवधु श्रीमती चंदा देवी ढांडनिया के प्रति अपना अपार वात्सल्य था। नक्शिक सात्विक स्वभाव वाली श्री चंदाबाई के मन में सत्संग करने की बहुत चाह रहा करती थी। संभ्रांत कुल की परंपरागत श्रेष्ठ मर्यादाओं की परिधि में रहने के कारण उनका कहीं भी सत्संग में जाना संभव नहीं हो पाता था।
अपनी लाडली पुत्र वधु की प्रबल इच्छा जानकर श्री लोकनाथ जी एक ऐसी संस्था का निर्माण करना चाहते थे जहां केवल महिलाएं ही बैठकर सत्संग किया करें। श्री सेठ जी, श्री जयदयाल गोयनका जी से श्री लोकनाथ जी का घनिष्ठ संबंध था और इस घनिष्ठता के नाते वे प्रायः सत्संग के लिए भागलपुर आया करते थे। श्री सेठ जी के मन में चंदा बाई के लिए भी बहुत स्थान था। चंदा बाई की भावना को आदर देने के लिए श्री लोकनाथ प्रसाद जी के आग्रह पर श्री सेठ जी द्वारा श्री महिला संघ की स्थापना विक्रम संवत 2005 सन 1948 में सन 1948 में श्री महिला संघ की स्थापना हुई। फिर श्री लोकनाथ जी ने भूमि खरीदकर भवन का निर्माण करवाया और भवन का उद्घाटन भी श्री सेठ जी के कर कमलों से हुआ। इन्हीं पूज्य श्री सेठ जी द्वारा पधराए गए श्री राधा कृष्ण के युगल रूप विग्रह श्री महिला संघ में आज भी विराजित हैं। माताओं बहनों के कल्याणार्थ यह श्री महिला संघ आज भागलपुर की एक विख्यात संस्था है। इस संस्था से आदरणीय श्री नर्मदा बाई खेतान बहुत जुड़ी हुई थी। श्री नर्मदा बाई का ससुराल नाथनगर में था। सत्संग के प्रति उनका अत्यंत अनुराग था। वे पूज्य श्री सेठ जी और श्री भाई जी के सत्संग में आया जाया करती थीं। वे भगवत प्रेरित होकर एक दिन बाई के पास आई। प्रथम मिलन में ही नर्मदा बाई को ऐसा लगा कि यह तो मेरी बेटी है और उनके हृदय में बाई के प्रति सहज वात्सल्य का एक प्रबल प्रवाह बहने लगा। इधर ऐसा हुआ तो उधर बाई को भी ऐसा लगा कि ये तो मेरी माँ है। बाई अपने भाव प्रवाह को रोक न सकी और नर्मदा बाई को माँ कहकर संबोधित करने लगी। इस संबंध का निर्वाह जीवन के अंतिम क्षण तक होता रहा। अगले दिन नर्मदा बाई स्वर्ग आश्रम स्थित गीता भवन पूज्य श्री सेठ जी और श्री भाई जी के सत्संग के लिए नाथनगर से जाने वाली थी। गीता भवन ऋषिकेश से लगभग तीन मील गंगा जी के उस पार स्वर्ग आश्रम में स्थित है। यह भवन भगवती गंगा जी के तट पर एक अत्यंत रमणीय स्थान है, जहाँ सत्संग की बड़ी सुंदर व्यवस्था है। यह गीता भवन गोरखपुर के गीता प्रेस की एक सह संस्था है और पूज्य श्री सेठ जी और पूज्य श्री भाई जी का प्रतिवर्ष ग्रीष्म ऋतु में वहाँ सत्संग हुआ करता था। नर्मदा बाई की आंतरिक इच्छा थी कि मैं बाई को भी अपने साथ गीता भवन ले जाऊं और वहाँ श्री सेठ जी तथा भाई जी से मिला दूं, परंतु बाई के पिताजी वैद्यराज शुक्ल जी ने वहाँ जाने के लिए आज्ञा नहीं दी। नर्मदा बाई जब गीता भवन के लिए जाने लगी तब बाई ने अपने दिवंगत पति श्री यदुनंदन जी का चित्र उनको दे दिया। यह चित्र बाई बौसी से अपने साथ ले आई थी। नर्मदा बाई ने वह चित्र अपने पास रख लिया और गीता भवन जाकर एक दिन श्री सेठ जी को दे दिया। चित्र देखकर उन्होंने श्री रुक्मणी बाई का सारा व्रत भी सुनाया।
श्री सेठ जी ने वह चित्र तो अपने पास रख लिया और भगवान श्री कृष्ण का चित्र देकर नर्मदा बाई से कहा, रुक्मणी को यह चित्र दे देना और कह देना कि वे भगवान श्री कृष्ण ही उसके वास्तविक पति हैं। गीता भवन से नाथनगर आकर नर्मदा बाई ने वह चित्र बाई को देकर पूज्य श्री सेठ जी का कथन भी सुना दिया। इस कथन ने उनके उस निकुंजात्मक आत्मस्वरूप की स्मृति की जागृति करा दी, जो प्रिया प्रियतम श्री राधा कृष्ण के निकुंज विहार से संबंधित है। बाई को सतत यही लगने लगा कि मैं प्रिया प्रियतम श्री राधा कृष्ण की एक प्राण प्यारी सेवा परायणा अनुचरी हूँ। इसके पश्चात बाई मंजरी भाव से भावित रहते हुए साधन भजन में संलग्न रहने लगी। वे नित्य प्रातःकाल चार बजे उठकर और स्नान आदि से निवृत्त होकर पूजा पाठ जप ध्यान में तल्लीन हो जाती। पूज्य श्री सेठ जी ने भगवान श्री कृष्ण का जो चित्र भिजवाया था, वह चित्रात्मक श्री विग्रह पूजा घर में पधरा दिया गया। वैद्यराज श्री छेदी प्रसाद जी शुक्ल इसे अपना जमाई मानकर दूल्हा बाबू संबोधित करने लगे। ये दूल्हा बाबू आज तक शुक्ल परिवार में विराजित हैं और भली प्रकार सुपूजित और भली प्रकार सुपूजित हो रहे हैं। जय श्री राधे। आगे हम कल सुनेंगे।